हेलो एब्रिवान, वेलकम तो मैं चैनल, आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी रेसिपी, होल वीट पैनकेक की, बच्चों को पैनकेक खाना बहुत पसंद है, पर हम मैदे को अवाइड करना चाहते हैं, तो यह रेसिपी आपके लिए परफेक्ट है, इसे बनाने के लिए म उसमें हम डालेंगे आटा, अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी, मैंने सरफ एक चम्मा चीनी आड किये, ज्यादा मीठा नहीं करना है इसे, अब हम इसमें डालेंगे दूद, लेकिन सारा दूद एक ही बारी में नहीं डालना, दूद को हम थोड़ा-थोडा करके आड करे ताकि यह बैटर एक थिक कंसिस्टेंसी का बैटर बने, इस क्वांटिटी से लगबग 4-5 पैंकेक बन जाएंगे, अब मैं इसमें आड कर रही हूँ कोको पाउडर, कोको पाउडर आड करने से कलर अच्छा आएगा पैंकेक का, और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर मैंने लिया है 1-4 टी स्पून, इससे थोड़ा बबली टेक्स्टर आएगा इसका, अब यह बैटर रेडी है, देखे थिक बैटर बना है, अब हम इसे ढख के 5 मिनिट के लिए रख देंगे, 5 मिनिट हो गए हैं अब, तो मैंने एक नॉन स्टिक पैन को गरम करके ग्रीस कर अब इस बैटर को हम उस पैन में डालेंगे, एक कर्ची भर के बैटर डालेंगे हम, और इस बैटर को बिल्कुल भी स्प्रेड नहीं करना है, और अब फ्लेम को लो पे कर दीजिए, हमने इसे लो फ्लेम पे ही पकाना है, अब देखिए इसके उपर बबल्स आ गए हैं, तो हम इसे फ्लिप कर देंगे, और दूसरी साइड से पी लो फ्लेम पे ही इसे पकने देंगे, पैनकेक रेडी हो गया है, दो मिनिट के अंदर हमारा एक पैनकेक बन गया है, इस बैटर को बना के आप प्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं थोड़े दिनों तक, और सर्फ क पीजे थैंक यू